मत्स्य पुराण के 108वें अध्याय में प्रयाग में अनशन व्रत तथा एक मास तक के निवास कल्पवास का महत्व। युधिष्ठिर ने पूछा, भगवान, आपने जो प्रयाग के महात्म्य का वर्णन किया है, उसे सुनकर प्रयाग का कीर्तन करने से अब मेरा हृदय विशुद्ध हो गया है। आप मुझे ये बताइए कि प्रयाग में अनशन उपवास करने से कैसा फल प्राप्त होता है और उसके प्रभाव से समस्त पापों से मुक्त होकर मनुष्य किस लोक में जाता है? मार्कंडे जी ने कहा, ऐश्वर्यशाली राजन, प्रयाग तीर्थ में जो श्रद्धालु विद्वान इंद्रियों को वश में करके अनशन व्रत का पालन करता है, उसे जो फल प्राप्त होता है वह सुनो। राजेंद्र, वह सर्वांग से संपन्न, निरोग और पाँचों कर्म इंद्रियों से स्वस्थ रहता है। चलते समय उसे पग पग पर अश्वमेघ यज्ञ के फल की प्राप्ति होती है। वे अपने पहले के दस और पीछे होने वाले दस कुलों का उद्धार कर देता है तथा संपूर्ण पापों से मुक्त होकर परम पद को प्राप्त हो जाता है। युधिष्ठिर ने पूछा, प्रभु, आप मुझे जो धर्म का महात्म्य बतला रहे हैं, उसके अनुसार एक ओर तो थोड़े ही प्रयत्न से महान धर्म की प्राप्ति होती है और दूसरी ओर वह धर्म अश्वमेघ सदृश अनेकों उत्तम व्रतों के अनुष्ठान से मिलता है। इस विषमता को लेकर मेरे मन में महान संदेह उत्पन्न हो गया है, अतः मेरे इस संदेह का निवारण कीजिए, क्योंकि मेरे मन में महान आश्चर्य हो रहा है। तो मार्कंडे जी ने कहा, राजन, पूर्व काल में पद्म योनि ब्रह्मा ने ऋषियों के निकट जिसका वर्णन किया था, उसे कहते समय मैंने भी सुना था, वही इस समय बतला रहा हूँ। प्रयाग का मंडल पाँच योजन विस्तार वाला है। उसकी भूमि में प्रवेश करते ही पग पग पर अश्वमेध यज्ञ का फल प्राप्त होता है। जो मनुष्य प्रयाग मंडल में अपने प्राणों का परित्याग करता है, वह बीती हुई सात पीढ़ियों का तथा आने वाली चौदह पीढ़ियों का उद्धार कर देता है। ऐसा जानकर मनुष्य को सदा प्रयाग के सेवन में तत्पर होना चाहिए। राजेंद्र, जिनमें श्रद्धा नहीं है तथा जिनका चित्त पापों से आच्छादित हो गया है, ऐसे पुरुष देवताओं द्वारा सुरक्षित उस प्रयाग तीर्थ में नहीं पहुँच पाते। युधिष्ठिर ने पूछा, पिता में प्रयाग में जाकर जो लोग स्नेह से अथवा धन के लोभ से कामना के वशीभूत हो जाते हैं, उन्हें कैसे तीर्थ फल की प्राप्ति होती है तथा किस प्रकार का पुण्य फल मिलता है? जो कर्तव्य और अकर्तव्य के ज्ञान से विहीन पुरुष वहाँ सभी प्रकार के पात्रों का व्यापार करता है, उसकी क्या गति होती है, ये सब मुझे बताइए। तो मार्कंडे जी ने कहा, राजन, ये प्रसंग तो परम गोपनीय एवं समस्त पापों का विनाशक है, इसे बतला रहा हूँ, सुनो। जो मनुष्य जितेंद्रिय, श्रद्धायुक्त और अहिंसाव्रती होकर पवित्र भाव से नियम पूर्वक एक मास तक प्रयाग में स्नान करता है, वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है और परम पद को प्राप्त कर लेता है।
अब विश्वासघात रूप पाप करने वालों को प्रयाग में आने पर जो फल मिलता है उसे सुनो। वे यदि प्रयाग में तीनों प्रातः मध्यान्ह साय वेला में स्नान करें और भिक्षा मांगकर भोजन करें तो निसंदेह तीन महीने में उस पाप से मुक्त हो जाता है। जो मनुष्य अनजान में ही प्रयाग की यात्रा आदि कार्य कर बैठता है, वह भी संपूर्ण कामनाओं से परिपूर्ण होकर स्वर्गलोक में प्रतिष्ठित होता है तथा धन धान्य से परिपूर्ण अविनाशी पद को प्राप्त कर लेता है। इसी प्रकार जो जानबूझकर नियम के अनुसार प्रयाग की यात्रा करता है, वह भोगों से संपन्न हो जाता है तथा अपने प्रपिता में आदि पितरों का नरक से उद्धार कर देता है। तत्वज्ञ, तुम्हारे बारंबार पूछने के कारण मैंने तुम्हारा प्रिय करने के लिए इस धर्म अनुकूल परम गोपनीय एवं सनातन अविनाशी विषय का वर्णन किया है। तो युधिष्ठिर बोले, मुने, आपके दर्शन से आज मेरा जन्म सफल हो गया और आज मैंने अपने कुल का उद्धार कर दिया। मुझे अत्यंत प्रसन्नता हुई है तथा मैं अनुग्रहित हो गया हूँ। धर्मात्मन, आपके दर्शन से आज पाप से मुक्त हो गया हूँ। भगवान, अब मैं अपने को पाप रहित अनुभव कर रहा हूँ। तो मार्कंडे जी ने कहा, राजन, तुम्हारे सौभाग्य से तुम्हारा जन्म सफल हुआ है और सौभाग्य से ही तुम्हारे कुल का उद्धार हुआ है। प्रयाग तीर्थ का नाम लेने से पुण्य की वृद्धि होती है और श्रवण करने से पाप का नाश होता है। युधिष्ठिर ने पूछा, महामुनि, यमुना में स्नान करने पर कैसा पुण्य होता है और कैसा फल प्राप्त होता है? इस विषय में आपने जैसा देखा एवं सुना हो, वह सब मुझे बताइए। तो मार्कंडे जी ने कहा, राजन, महाभागा जमुना देवी सूर्य की कन्या है। ये तीनों लोकों में विख्यात है। प्रयाग में संगम स्थल पर यह नदी रूप से विशेष ख्याति प्राप्त कर रही है। जहाँ से गंगा का प्रादुर्भाव हुआ है, वहीं से यमुना भी उद्भूत हुई है। ये हज़ार योजन चार हज़ार मील दूर से भी नाम लेने से पापों का नाश करने वाली है। युधिष्ठिर, यमुना में स्नान, जलपान और यमुना का नाम कीर्तन करने से महान पुण्य की प्राप्ति होती है तथा दर्शन करने से मनुष्य को अपने जीवन में कल्याणकारी अवसर देखने को मिलते हैं। यमुना में स्नान और जलपान करके मनुष्य अपने सात कुलों को पावन बना देता है, परंतु जो जमुना तट पर अपने प्राणों का त्याग करता है, वह परम गति को प्राप्त हो जाता है। यमुना के दक्षिण तट पर सुप्रसिद्ध अग्नि तीर्थ है और उसमें पश्चिम दिशा में धर्मराज का तीर्थ है, जो नरक नाम से प्रसिद्ध है। वहाँ स्नान करके मनुष्य स्वर्गलोक को चले जाते हैं तथा जो लोग वहाँ प्राण त्याग करते हैं, उनका पुनर्जन्म नहीं होता, अर्थात वे मुक्त हो जाते हैं।
इस प्रकार जमुना के दक्षिण तट पर हज़ारों तीर्थ हैं। युधिष्ठिर, अब मैं यमुना के उत्तर तट पर महात्मा सूर्य के निरंजन नामक तीर्थ का वर्णन कर रहा हूँ, जहाँ इंद्र सहित सभी देवता त्रिकाल संध्या उपासना करते हैं। देवता तथा अन्यान्य विद्वज्जन सदा उस तीर्थ का सेवन करते हैं। इसी प्रकार और भी बहुत से तीर्थ हैं जो समस्त पापों के विनाशक बतलाए जाते हैं, इसलिए तुम भी श्रद्धापरायण होकर उन तीर्थों में स्नान करो, क्योंकि उन तीर्थों में स्नान करके मनुष्य स्वर्गलोक में चले जाते हैं और जो वहां मरते हैं उनका पुनर्जन्म नहीं होता। गंगा और जमुना ये दोनों समान फल देने वाली बतलाई जाती हैं। केवल ज्येष्ठ होने के कारण गंगा की सर्वत्र पूजा होती है। कुंती नंदन, इस प्रकार तुम संपूर्ण तीर्थों में स्नान करो, क्योंकि ऐसा करने से जीवन पर्यंत किया हुआ सारा पाप तत्काल ही नष्ट हो जाता है। जो मनुष्य प्रातःकाल उठकर इस प्रसंग का पाठ अथवा श्रवण करता है, वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है तथा उसे स्वर्ग लोक की प्राप्ति होती।